Hello everyone, welcome back to my channel PHD Guruji. This is Rahul Mamgai. आज मैं आपके लिए फर्स्ट यूनिट का Changing Trends and Career in Physical Education का थर्ड टॉपिक लेके आया हूँ, Career option in Physical Education. शारीरिक शिक्षा में बदलती प्रवृत्तियाँ और करियर, ये फर्स्ट यूनिट है और इसमें थर्ड टॉपिक है Career option in Physical Education. क्या-क्या करियर ऑप्शन हो सकते हैं in the field of physical education, वो हम आज डिस्कस करेंगे। फर्स्ट वन है teaching career in physical education. शिक्षण में क्या करियर है, शिक्षण में, शिक्षण के क्षेत्र में कौन-कौन सी जॉब आप प्राप्त कर सकते हैं Physical Education में, शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र में। तो आइए हम देखते हैं। First one in primary school, प्राथमिक विद्यालयों में, माध्यमिक विद्यालयों में, इन मिडिल स्कूल्स, उच्च विद्यालयों एवं वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालयों में, in high schools and senior secondary schools, D one महाविद्यालयों एवं विश्वविद्यालयों में, इन कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज। हम बात करेंगे इसकी क्वालिफिकेशन की, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। First of all primary school के लिए बीपीएड मैंडेटरी रहेगा। बीपीएड का फुल फॉर्म है बैचलर इन Physical Education, और बैचलर इन Physical Education की आप डिग्री जो प्राप्त करोगे वो आप ग्रेजुएशन के बाद में प्राप्त कर सकते हैं। ये दो साल का कोर्स होता है। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस इस कोर्स को करवाती हैं और इसके लिए आपको मिनिमम ग्रेजुएट होना अनिवार्य है। माध्यमिक विद्यालयों में भी जो मिनिमम, अ, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा टीचर बनने का वो बीपीएड है। उच्च विद्यालयों में, वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालयों में बीपीएड एंड एमपीएड। अगर आप लेक्चरर बनना चाहते हैं स्कूल्स में तो आपको एमपीएड मैंडेटरी रहेगा और ये बीपीएड के बाद दो साल का कोर्स होता है। बीपीएड अभी दो साल का कोर्स है, आफ्टर ग्रेजुएशन 2015 तक ये एक साल का हुआ करता था। तो आप कैसे करेंगे, ट्वेल्थ आपने पास कर ली है, ट्वेल्थ पास करने के बाद आप प्लेन ग्रेजुएशन कर लीजिए, आप बीए करिए, बीकॉम करिए या फिर बीएससी करिए। आप किसी अदर कोर्स के लिए अभी मत जाइए, बस बीए, बीएससी और बीकॉम। उसके बाद में आप दो साल का बीपीएड डिग्री कर सकते हैं और उसके बाद में दो साल का एमपीएड कर सकते हैं। महाविद्यालयों एवं विश्वविद्यालयों में इन कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज़ अगर आपको वहाँ पे एज असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है, वहाँ पे जॉब करनी है, तो उसके लिए जो मैंडेटरी क्वालिफिकेशंस हैं बीपीएड, एमपीएड एंड पीएचडी, और नेट अगर आपका क्वालिफाई है तो ये बहुत अच्छी बात होगी, आपके लिए प्लस पॉइंट होगा। लेकिन बीपीएड, एमपीएड, पीएचडी अभी मैंडेटरी हो गई हैं।
Career in coaching, next one है कोचिंग में किस प्रकार से करियर बना सकते हैं। तो कोचिंग में करियर बनाने के लिए आपको डिप्लोमा इन स्पोर्ट्स कोचिंग करना पड़ेगा, वो किसी एक पार्टिकुलर गेम से होता है और उसके लिए दो संस्थान भारत में बहुत ही माने जाने हैं। फर्स्ट वन है N S N I S Patiala, second one है L N I P E Gwalior. N S N I S Patiala, N S N I S का फुल फॉर्म है Netaji Subhash National Institute of Sports, ये पटियाला में है। L N I P E Lakshmibai National Institute of Physical Education, ये ग्वालियर में है, मध्य प्रदेश में। थर्ड वन है स्वास्थ्य संबंधित क्षेत्र में करियर, हेल्थ रिलेटेड करियर कौन-कौन से हो सकते हैं। आप फिटनेस सेंटर खोल सकते हैं अगर आपने वहाँ पे कोई डिप्लोमा किया है, कोई सर्टिफिकेट कोर्स किए हैं। योगा सेंटर्स खोल सकते हैं, आपने अगर योगा में योगा बीएड किया है, योगा एमए किया है और फिर या कोई आपने डिप्लोमा किया है योगा का, तो आप योगा सेंटर्स खोल सकते हैं। जिम है, एरोबिक सेंटर्स आजकल बहुत ज़्यादा चलते हैं, तो इस प्रकार से आप हेल्थ रिलेटेड करियर भी बना सकते हैं in the field of physical education. Career in field of sports administration, कुछ प्रशासन संबंधित जॉब्स होती हैं Physical Education में। यहाँ पे इन स्पोर्ट डिपार्टमेंट, जैसे कि आपने देखा होगा कि कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में भी या किसी भी संस्थान में एक डिपार्टमेंट होता है स्पोर्ट्स का, जहाँ पे स्पोर्ट डायरेक्टर्स बैठते हैं, स्पोर्ट्स ऑफिसर बैठते हैं। तो इस क्षेत्र में भी आप करियर बना सकते हैं। इंडस्ट्रियल रिक्रिएशन क्या है, आजकल जितने भी फार्म हैं, जितनी भी कंपनीज हैं, जितनी भी संस्थाएँ हैं, संस्थान हैं, वहाँ पर जो ऑनर होते हैं और जो सीईओ होते हैं वो अपने वर्कर्स का, वर्कर्स को फिजिकली फिट देखना चाहते हैं, तो वहाँ पर वो, वो लोग भी आ, कुछ गेम्स करवाते रहते हैं और कुछ टूर्नामेंट चलते रहते हैं। तो जो इन सब गेम्स और टूर्नामेंट को हैंडल करने वाला व्यक्ति होता है उसे वहाँ पे हेड बना दिया जाता है, जिसको कि नॉलेज होती है गेम्स के बारे में, रूल एंड रेगुलेशंस पता होते हैं, तो उनको हमने एक टर्म दे दिया यहाँ पे इंडस्ट्रियल रिक्रिएशन। उसके बाद में फिफ्थ वन है उपलब्धि या प्रदर्शन से संबंधित करियर, परफॉर्मेंस रिलेटेड करियर्स कौन-कौन से हैं जहाँ पे कि आपको परफॉर्म करना पड़ता है और वहाँ पे आप करियर बना सकते हैं। तो परफॉर्म करना पड़ सकता है, तो यहाँ पे फर्स्ट वन है एक खिलाड़ी के रूप में। एक खिलाड़ी के रूप में आप एज अ प्लेयर आप करियर बना सकते हैं, जिस प्रकार से कि रोहित शर्मा हैं, विराट कोहली हैं, अंबाती रायडू हैं, इस प्रकार से आप गेम खेल सकते हैं और एज अ प्लेयर आप करियर बना सकते हैं। अधिकारी के रूप में एज एन ऑफिशियल आप ऑफिशिएटिंग में अच्छे हैं, आपको सारे रूल एंड रेगुलेशंस के कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, तो आप वहां पर भी करियर बना सकते हैं। जितने भी जजेस होते हैं, जितने भी अंपायर्स होते हैं, जितने भी रेफरीज होते हैं, वो इसके अंडर में आते हैं, इसके अंतर्गत वो जॉब्स आती हैं।
इसके बाद में बात करते हैं संचार माध्यमों में क्या-क्या करियर हो सकते हैं। तो संचार माध्यमों में जो करियर हैं वो है खेल पत्रकार, स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट बन सकते हैं। मास कॉम का आपको कोर्स करना पड़ेगा और पुस्तक लेखन अथवा प्रकाशन, कुछ बच्चे जिनको लिखने की बहुत अच्छी हैबिट होती है वो इस फील्ड में जा सकते हैं, पब्लिशिंग कर सकते हैं, बुक राइटिंग कर सकते हैं, खेल से संबंधित पुस्तक लिख सकते हैं, प्रकाशन कर सकते हैं। खेल फोटो फोटोग्राफी, स्पोर्ट्स फोटोग्राफी आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, तो इस क्षेत्र में भी किसी को, किसी बच्चे को शौक होता है, किसी व्यक्ति को शौक होता है फोटोग्राफी करने का, तो वो स्पोर्ट्स में जा सकता है। उसका आप कोर्स करिए और उसके बाद में खेल फोटोग्राफी के फील्ड में चले जाइए। खेल प्रसारण, स्पोर्ट्स ब्रॉडकास्टिंग, स्पोर्ट्स ब्रॉडकास्टिंग क्या है कि जिस प्रकार से आपके घरों में अभी आईपीएल टूर्नामेंट चल रहा है, जो कि अभी दुबई में चल रहे हैं, तो वहाँ से प्रसारण हो रहा है इंडिया में। तो इसके पीछे भी कुछ एक टीम लगी होगी, एक कुछ व्यक्ति लगे होंगे, कुछ ग्रुप ऑफ पीपल्स लगे होंगे, तो वो भी कुछ एक टेक्निकल कोर्स करके वहाँ पे गए हुए हैं। तो आप इस क्षेत्र में भी जा सकते हैं और करियर बना सकते हैं। खेल उपकरणों की बिक्री, marketing of sports equipment, marketing कर सकते हैं स्पोर्ट्स इक्विपमेंट का। आप टेंडर लीजिए, आप सप्लाई कीजिए। बहुत सारी इंडस्ट्रीज होती हैं, बहुत सारे स्कूल होते हैं, बहुत सारे संस्थान होते हैं जहाँ पे कि स्पोर्ट्स इक्विपमेंट की नीड होती है, रिक्वायरमेंट होती है। आप उनको वहाँ पे मार्केटिंग कर सकते हैं, उनको बेच सकते हैं, सेल कर सकते हैं। तो इस फील्ड में भी आप करियर बना सकते हैं। खेल उद्योग, स्पोर्ट्स इंडस्ट्री आजकल बहुत ट्रेंड में है, क्योंकि स्पोर्ट्स को बहुत ज़्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है आ, बहुत अच्छे प्रोग्राम की वजह से, जैसे कि खेलो इंडिया प्रोग्राम था, यूथ गेम्स थे। इस प्रकार के इंडस्ट्रीज़ अभी डेवलप हो रही हैं और इन इंडस्ट्रीज़ में आप करियर बना सकते हैं। तो आज के लिए ये जो वीडियो था ये सिर्फ 11th क्लास के लिए नहीं है, ये ट्वेल्थ क्लास के लिए भी है, या जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास पास कर ली है उनके सामने कोई ऑप्शंस नहीं है करियर के, तो वो इस फील्ड में जा सकते हैं। और इसके रिगार्डिंग आपको कुछ भी डाउट होता है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के लिए, कुछ भी डाउट होते हैं तो आप कमेंट में ज़रूर लिखें। मैं आपको ये बता दूं कि जो ये बीपीएड कोर्स हैं, जो एमपीएड कोर्स हैं, इसके, इसको करने के लिए आपके पास में आप स्पोर्ट्स में अच्छे होने चाहिए, आपके पास में कुछ सर्टिफिकेट होने चाहिए, स्टेट लेवल के सर्टिफिकेट होने चाहिए, डिस्ट्रिक्ट लेवल के सर्टिफिकेट्स होने चाहिए, जोन के सर्टिफिकेट्स होने चाहिए। इसके बाद ही आप बीपीएड कर पाएंगे। या कुछ संस्थान ऐसे भी हैं जो बिना सर्टिफिकेट के बीपीएड करवाते हैं, आप वहाँ से कर लीजिए, आप वहाँ पे खेलिए, वहाँ से अच्छे सर्टिफिकेट गेन करिए। लेकिन जो कोचिंग का फील्ड है वहाँ पे आपको अच्छे सर्टिफिकेट्स की ज़रूरत होती है, वहाँ पे एडमिशन ऐसे नहीं मिलता है। ये N S N I S Patiala बहुत मानी जानी संस्था है, L N I P Gwalior बहुत मानी जानी संस्था है। ये आपको एडमिशन ऐसे ही नहीं देंगी, ये अच्छे प्लेयर्स को ही इनवाइट करती हैं, अच्छे जो स्पोर्ट्समैन हैं उनको ही इनवाइट करती हैं। तो इससे संबंधित आपको कोई भी डाउट लगते हैं, do comment, like and subscribe. Thank you so much. Have a good day.